केंद्रीय खेल मंत्री किरेन रिजिजू ने सुर्खियों में चल रहे श्रीनिवासन गौड़ा के बारे में बात करते हुए कहा है कि एथलीट श्रीनिवास को खुद को साबित करने के लिए ट्रायल का मौका मिलेगा।
देखिए, मैं मैं एक चीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ, क्योंकि मीडिया के हाथ में भी कंट्रोल नहीं है आजकल, क्योंकि सोशल मीडिया होने से मीडिया अकेला क्या कंट्रोल करेगा, क्योंकि इंडिविजुअली क्या लिखता है, कोई क्या करता है, मुझे तो इसमें कुछ कहने का नहीं है। लेकिन हमारे नज़रों में कोई भी टैलेंट, छुपा हुआ टैलेंट देश में किसी भी कोने में नज़र आएगा तो हम उसको तुरंत उसको हम प्लेटफॉर्म देंगे, उसको हम अपॉर्चुनिटी देंगे। देखिए, मैंने एक शुरू में मैंने एक ट्वीट किया था कि जो ओलंपिक्स का स्टैंडर्ड और वर्ल्ड स्टैंडर्ड जो होता है वो बहुत ऊंचा होता है। ट्रेडिशनल स्पोर्ट्स जो करते हैं या जो हमारा कन्वेंशनल वे से जो लोग परफॉर्म करते हैं, उसको सडनली अब अंतर्राष्ट्रीय जो चैंपियन है उसको तुलना करना, ये इसमें हम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जब तक हम ऑफिशियली मेजरमेंट नहीं करेंगे, ऑफिशियल किसी का रिकॉर्ड नहीं देखेंगे, तो कोई एमेचर वीडियो करके भेज देंगे या कोई एमेचर कोई रिकॉर्ड इसको दर्ज करेंगे तो उसको हम ऑफिशियल तौर पर हम नहीं मान सकते। इसलिए हम ऑफिशियल ट्रायल देना चाहते हैं। जो भी हमारे सामने में टैलेंट नज़र आएगा, हमारे इंडिया का नेशनल टॉप कोच के माध्यम से हम उसको ट्रायल करके, अगर उम्र ठीक है, आगे जाने का संभावना है, तो फिर उसको हम नेशनल कैंप में भी लाएंगे।